प्यारे दोस्तों नमस्कार। आज हम लोग कुछ पढ़ते हैं जो Nvs या यूपीटीजीटी में विशेष क्वेश्चन आते हैं उनको और याद करते हैं। जैसे कहावत थी हुमायूं के बारे में, हुमायूं जीवन भर लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते हुए ही अपनी जान दे दी। तो कहावत किसने कही थी? लेन पूल ने। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, भारतवर्ष में सर्वप्रथम प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज कहाँ हुई? मिर्जापुर में। और किसने किसने की? 1880 में आर्चीबाल्ड कार्लाइल ने, अठारह में काकबर्न ने। ऑप्शन नंबर टू, प्रागैतिहासिक चित्रकला मेगालिथिक एज मतलब पूर्व पाषाण काल कब से कब तक था? तीस हजार ईसा पूर्व से पच्चीस हजार ईसा पूर्व तक। हाँ दोस्तों, एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, जो इंग्लिश में नाम है जैसे मेगालिथिक या मेसोलिथिक या नियोलिथिक, इसको आपको बिल्कुल याद करना है। कभी-कभी इसके ही नाम से पूछ लिया जाता है कि ये कौन सा काल है। तो जैसे पूर्व पाषाण काल का क्या था? मेगालिथिक, और इसका समय क्या था? तीस हजार ईसा पूर्व से पच्चीस हजार ईसा पूर्व तक। मध्य पाषाण काल मतलब मेसोलिथिक, मेसोलिथिक एज पच्चीस हजार ईसा पूर्व से दस हजार ईसा पूर्व तक। नवपाषाण काल या उत्तर पाषाण काल नियोलिथिक एज दस हजार ईसा पूर्व से पाँच हजार ईसा पूर्व तक अथवा तीन हजार ईसा पूर्व तक माना जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन, पालिश लगाने की कला का आरंभ हुआ तो ये किसमें हुआ था? नवपाषाण काल में। ऑप्शन नंबर चार, प्री हिस्टोरिक इंडिया नामक पुस्तक के लेखक हैं तो स्टुअर्ट पिगाट ब्रिटिश पुरातात्विक थे जिन्होंने प्री हिस्टोरिक इंडिया नामक बुक को लिखा था। क्वेश्चन नंबर पाँच, घायल सुअर कहाँ पाया गया? तो घायल सुअर कहाँ पाया गया था? भलडरिया, मिर्जापुर, कैमूर की पहाड़ियों पर। अगला क्वेश्चन है, प्री हिस्टोरिक पेंटिंग उन्नीस सौ अट्ठावन जिसमें घायल सुअर को अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलवाई, तो किसने दिलवाई थी? ए एच बाड्रिक ने। क्वेश्चन नंबर सात, भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला उन्नीस सौ सड़सठ किसने लिखी थी? जगदीश गुप्त ने, डॉक्टर जगदीश गुप्त ने। अगला है rock painting of Mahadev hills 1936 किसने? डी एच गार्डन ने। अगला क्वेश्चन है, our heritage in आर्ट उन्नीस सौ बावन, असित कुमार हल्दर। हाँ प्यारे दोस्तों, एक चीज़ आपको बिल्कुल विशेष ध्यान देना है कि जो असित कुमार हल्दर थे वो भारत के प्रथम प्रिंसिपल थे जो लखनऊ विश्व लखनऊ आर्ट कॉलेज में नियुक्त हुए थे और लखनऊ आर्ट कॉलेज की स्थापना 1911 ईस्वी में हुई थी। इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है और मेरे साथ साथ आपको जोड़कर पढ़ना है, पुरानी चीज़ों से नई चीज़ों को मिला के चलना है। जैसे इंडियन पेंटिंग्स इंडियन पेंटिंग उन्नीस सौ उनतीस पारसी ब्राउन। अगला है ऑप्शन नंबर आठ, सिंघनपुर के चित्रों की खोज कब और किसने की? डब्ल्यू एंडरसन ने 1910 ईस्वी में। अगला है क्वेश्चन नंबर नौ, छेपांकन विधि का प्रयोग कहाँ किया गया? तो पंचमढ़ी में, सॉरी सिंघनपुर में। छेपांकन विधि का प्रयोग कहाँ किया गया था? पंचमढ़ी, सॉरी सिंघनपुर में। अब पंचमढ़ी के बारे में कुछ है, मतलब पंचमढ़ी का जो सर्वप्रथम खोज की थी डॉक्टर जी आर हंटर ने 1932 ईस्वी में। उसके बाद डी एच गार्डन ने 1936 ईस्वी में। और ऑप्शन नंबर दस है the rock paintings of Mahadev hills, ये किसकी है? डी एच गार्डन की। The rock paintings of Mahadev hills ये डी एच गार्डन द्वारा लिखी गई है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह। उससे पहले हम एक किताब के बारे में पढ़ते हैं, किशनगढ़ पेंटिंग के लेखक ई डिकिंसन। किशनगढ़ पेंटिंग के लेखक कौन है? ई डिकिंसन। अगला है annals and antiquities of Rajasthan अथवा central and western Rajput states of India उन्नीस सौ उनतीस के लेखक हैं कर्नल जेम्स टॉड ने। अगला है नियामतनामा का चित्रण कहाँ हुआ था? तो नियामतनामा का चित्रण मांडू में हुआ था। ऑप्शन नंबर तेरह। अब यहाँ पर हम पढ़ेंगे कुछ विशेष पॉइंट जैसे श्री लाल जोशी के बारे में। ये एक राजस्थान के फड़ चित्रकार थे। इनका जन्म पाँच मार्च 1931 को हुआ था। कहाँ पर? भीलवाड़ा, राजस्थान। पद्मश्री पुरस्कार इनको कब मिला था? 2006 में। शिल्प गुरु पुरस्कार कब मिला? 2007 में। मार्च 2018 को मृत्यु 90 वर्ष में हुई थी। और इनके सहयोगी कला सहयोगी जो थे कमल कोठारी और डॉक्टर कपिला वात्स्यायन जी थे। ऑप्शन नंबर चौदह है, ये राजस्थान की चार उपशैलियाँ हैं जिनके बीच जिनके साथ कुछ और उपशैलियाँ हैं जैसे मेवाड़, मारवाड़, हड़ौती, ढूंढाड़। तो मेवाड़ के अंतर्गत आती है उदयपुर, देवगढ़, नाथ द्वारा। मारवाड़ शैली के अंतर्गत आती है जोधपुर, बीकानेर, किशनगढ़, अजमेर, नागौर। हड़ौती शैली के अंतर्गत आती है कोटा, बूंदी, झालावाड़ा।
ढूंढाड़ शैली के अंतर्गत जयपुर, अलवर और उनियारा। अब हड़ौती शैली के बारे में जो हम पढ़ सकते हैं, जैसे कोट है, कोट को पहनते हैं तो उसमें बड़ी सी बटन होती है, बूंदी जैसी लगती है, उसको बंद करते हैं, उसके बाद कोट को झाड़ते हैं, मतलब कोटा, बूंदी और झाड़ा, इस तरीके से हम पढ़ सकते हैं। ऑप्शन नंबर पंद्रह, मेवाड़ शैली की उत्पत्ति 1605 ईस्वी में, ईस्वी के पूर्व में हुई थी। महाराणा जगत सिंह प्रथम ने चितेरों की ओबरी नामक नाम से एक कला वीथी खोली थी। तो कला वीथी ओबरे की कला, चितौरों की ओवरी नामक कला वीथी किसने खोली थी? महाराणा जगत सिंह प्रथम ने। अगला है क्वेश्चन नंबर सत्रह, गोवर्धन धारण चित्र जो जयसिंह के समय बना मेवाड़ का विख्यात चित्र है, कहाँ सुरक्षित है? तो भारत कला भवन वाराणसी। हाँ प्यारे दोस्तों, आपको ये मालूम होना चाहिए, भारत कला भवन वाराणसी और भारत भवन भोपाल। भारत भवन कहाँ है? भोपाल में, और भारत कला भवन वाराणसी में। ठीक है, अगला पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस अठारह, चित्तौड़गढ़ के किले में जिस विख्यात विजय स्तंभ 1448 किसने बनाया था, बनवाया था? राणा कुंभा ने। चित्तौड़गढ़ के किले में किले में विश्वविख्यात विजय स्तंभ 1448 किसने बनवाया था? राणा कुंभा ने। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, इसमें हम पढ़ेंगे विजय स्तंभ के बारे में। विजय स्तंभ कब बनाया गया? 1448 में। कहाँ पर? चित्तौड़गढ़ का किला। किसने स्थापित करवाया था? राणा कुंभा ने। और यहाँ पर भगवान ऊपर की साइड में देखोगे भगवान विष्णु को समर्पित है। विजय स्तंभ किसको समर्पित है? भगवान विष्णु को। इसकी ऊंचाई है सैंतीस दशमलव उन्नीस मीटर, मतलब 122 फीट। वास्तुकार इसके कौन थे? सूत्रधर जैता। कौन थे? सूत्रधर जैता। और राणा कुंभा, अब इसमें आते हैं, राणा कुंभा ने स्थापित करवाया था। और राणा कुंभा ने कौन सा ग्रंथ लिखा था? संगीत राज। और राणा कुंभा के बेटे का क्या नाम था? भोजराज। और भोजराज की पत्नी कौन थी? मीराबाई। मतलब मीराबाई की जो शादी हुई थी वो भोजराज के साथ में हुई थी। ऑप्शन नंबर बीस, मेवाड़ शैली के चित्रकार, ये अक्सर पूछा जाता रहता है पेपरों में, तो ये कौन से हैं? साहबदीन और निसारदीन। ऑप्शन नंबर इक्कीस, चौर पंचाशिका, ये किसकी कृति है? बिल्हण की। और कब लिखी गई? 1540 ईस्वी में। कौन सी शैली में? मेवाड़ शैली में। चौर पंचाशिका बिल्हण कृति है, चौदह पंद्रह सौ चालीस में लिखी गई और मेवाड़ शैली की है। अगला क्वेश्चन आता है रसिक प्रिया। रसिक प्रिया किसका था? साहबदीन का। और कब लिखी गई? 1630 ईस्वी में। और अगला है, अब तेईस नंबर देखोगे, श्रीनाथ जी की स्थापना। कहाँ हुई थी? सीहड़ में, राजस्थान सीहड़ में। दस फरवरी दस फरवरी सोलह सौ बहत्तर को महाराजा राज सिंह ने की थी। किसने की थी? महाराजा राज सिंह ने। श्रीनाथ जी की स्थापना कहाँ हुई? सीहड़ में, दस फरवरी उन्नीस सौ, सॉरी, दस फरवरी सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में। किसने की? महाराजा राज सिंह ने। अगला ऑप्शन है जोधपुर। अब जोधपुर के बारे में हम थोड़ा पढ़ते हैं। चौबीस नंबर देखेंगे आप लोग। चौदह सौ उनसठ में राव जोधा ने स्थापना की और सन सिटी के नाम से भी जाना जाता है, ब्लू सिटी के नाम से भी जोधपुर को जाना जाता है। किसके? सन सिटी के नाम से और ब्लू सिटी के नाम से। ऑप्शन नंबर पच्चीस, मेवाड़ का इतिहास लिखने में कर्नल टाड ने, कर्नल टाड को किसने मदद की? मेवाड़ का इतिहास लिखने के लिए कर्नल टाड को किसने मदद मदद की थी? मान सिंह ने। अब आगे बात आती है जोधपुर की। अब जोधपुर के बारे में हम पढ़ते हैं। मखमल की जूतियाँ यहाँ की विख्यात हैं, रेशम की दरियाँ, मकराना मार्बल से निर्मित कलाकृतियाँ और बंधेज कपड़ा। जोधपुर का क्या विख्यात है? मखमल की जूतियाँ, रेशम की दरियाँ, मकराना मार्बल से निर्मित कलाकृतियाँ, बंधेज कपड़ा। प्यारे दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।